वंदे Purushottam. श्री श्री THAKUR ji के एक भक्त हुए प्रभात दा। उन्होंने THAKUR ji से एक दिन एक प्रश्न पूछा कि जब लोग बड़े हो जाते हैं तो उनसे आमतौर पर दूसरे लोग ईर्ष्या करने लगते हैं, अकारण निंदा करते हैं, ऐसा क्यों? श्री श्री THAKUR ji बोले कि जिनकी प्रकृति ईर्ष्यालु है वे ईर्ष्या करेंगे ही, लेकिन दूसरे यदि तुम्हारी निंदा करते हैं तो तुम उनकी निंदा ना करो। जितना हो सके तुम उनकी प्रशंसा करो। चाहे तुम कितने भी बड़े क्यों न हो जाओ, विनयपूर्वक व्यवहार लेकर चलो, चाहे जो जैसा भी हो, सबकी श्रद्धा करते चलो, मर्यादापूर्वक चलो। यदि तुम ईर्ष्यालु हो तो भी सबका भला करते चलो। ऐसा करने पर देखोगे कि जो तुमसे ईर्ष्या करते हैं वो भी तुम्हारा कुछ नहीं कर पाएंगे। मनुष्य धीरे धीरे सब समझ जाता है। मेरे डॉक्टरी जीवन में मुझे लोगों ने क्षति पहुंचाने की कम कोशिश नहीं की, लेकिन इससे मेरा और प्रसार हुआ, मेरा प्रसार कम नहीं हुआ। इसके विपरीत जिन लोगों ने मेरी निंदा की उन्हीं पर लोग बरस पड़े। मेरा उद्देश्य रोगी को बेहतर करना था। मैंने पैसे के बारे में कभी सोचा ही नहीं। जब मैं किसी मरीज को देखता तो उसकी खोज खबर रखता था। मैं रोगी के घर के बाहर चक्कर लगाता था, क्योंकि डॉक्टर को रोगी के घर बार बार जाना अच्छा नहीं लगता। कोई यदि बाहर मिल जाता तो उससे रोगी के बारे में पूछता। मैं बहुत सोच विचार करके दवा देता। कैसा भी रोगी हो सब ठीक हो जाता था। कोई ठीक न हुआ हो मेरी दवा से, ऐसा मैंने सुना ही नहीं। मैंने कभी नहीं सोचा कि मैं बड़ा बनने के लिए किसी को छोटा करूं। ये तो मेरी कल्पना से परे था। मैं जानता हूं कि एक आदमी को बड़ा बनाने का मतलब होता है स्वयं बड़ा होना, और उसे छोटा करने का मतलब होता है स्वयं छोटा होना। अकारण अत्याचार और षड्यंत्र तो होगा ही। जो सत्य की प्रतिष्ठा करेगा उसके शत्रुओं का अंत नहीं होगा। इसलिए अस्तित्व खतरे में न पड़े उसके प्रति होशियार रहना चाहिए, सावधानी बरतनी चाहिए। आलोचना प्रसंग, पंचम खंड, पेज संख्या इकसठ से THAKUR ji की एक वाणी है कि दूसरे को बड़ा करोगे जितना, उतना बड़ा बनोगे तुम। बड़ा होने का एक ही पथ है, इसके सिवा नहीं कोई दूसरा। जय गुरु।